सभी करतल ध्वनि से स्वागत की इस क्रिया को चालू रखें एवं गुलदस्ते से स्वागत के लिए मैं ओम भाई जी को आमंत्रित करती हूँ। ओम शांति। वैसे तो बलराम भाई जी ने पहले भी हमारे कई सेशन लिए हैं। आप बॉम्बे से हैं एवं बहुत ही अनुभवी बिजनेसमैन भी हैं। आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं एवं आपने साथ साथ योगिक साइंस एवं साइकोन्यूरोबिक्स में भी आपने डिप्लोमा किया है। मीन्स इंजीनियरिंग फील्ड में होते भी आपका जो रुझान है, जो आपका इंटरेस्ट है, वो योग योगिक साइंस की ओर भी रहा है।
ओम शांति। मेरी तहे दिल की इच्छा है कि जो नई टेक्निक बाबा ने मुझे सिखाई है, I am very eager and anxious. मेरे पिताजी रहते हैं नागपुर में, कई तकलीफ़ों से हैं, कई सालों से। वो रोमेटिज्म की वजह से उनको दोनों ही घुटने डिफॉर्मेशन स्टेज पर आ चुके हैं। तो वहाँ भी, भी प्रोग्राम अभी एक दो दिन में फाइनल हो ही गया है। लेकिन उसके पहले जब भी मैं शिवमणि की याद आती है तो मुझे अपने माता पिता का रूप ही आप लोगों में दिखता है। बस प्रेरणा आई मुझे, मुझे प्रेरणा मिली कि नहीं, अगर मैं यहाँ आया हूँ तो मैंने ओम भाई को बम्बई से ही फ़ोन किया कि मैं आ रहा हूँ तीन दिन के लिए। मेरी बड़ी इच्छा थी कि मैं कोई ऐसा ग्रुप के साथ ये टेक्निक करूँ जो रिटायर्ड एज के हैं या बड़ी उम्र के हैं। वैसे 25 सालों से मेरा लंबा अनुभव रहा है योगासन के प्रति, प्राणायाम, meditation, mind power, affirmation, visualisation. लेकिन मैंने पिछले 25 सालों में ऐसी कोई टेक्निक ऐसी नहीं देखी है जो इतनी ज़्यादा पावरफुली काम करती है। दुनिया के जितने भी हीलर्स हैं, जितने भी जाने माने हीलर्स हैं, वो आज सभी इस पद्धति को लेकर काम कर रहे हैं। और इसका चमत्कार मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है। तकरीबन तीन महीने पहले मैं रात को सैनिक स्कूल, तकरीबन बम्बई से 60 किलोमीटर के अंतर पर है, मैं खुद गाड़ी लेकर गया था। वहाँ पर रात को जंगल में उनकी कैंप थी सैनिक स्कूल की, तो वहाँ प्रॉपर रहने का बंदोबस्त नहीं था। रात भर काफ़ी ठंड में सिकुड़ता रहा, बराबर वहाँ बंदोबस्त नहीं था। सुबह उठने के बाद फिर मैंने एक योगा का सेशन लिया, दो घंटे का, बच्चों का, 700 बच्चे थे। उसके बाद फिर हम लोग नदी में नहाने गए, चार किलोमीटर चल के वापस आए। उसके बाद फिर दो सेशंस मैंने लिए और फिर वहाँ से घर के लिए निकला। तो तकरीबन 30 किलोमीटर के अंतर पर कल्याण के आसपास मुझे थोड़ी सी हल्की सी ड्रॉजीनेस फील होने लगा। मैंने कहा कि थोड़ा ही अंतर है, मैं घर पहुंच जाऊंगा। थाना के आसपास में भी मुझे थोड़ा सा ऐसा लगने लगा कि वैसे फिर मैं वहाँ आसपास के नज़ारों को एंजॉय कर रहा था कि इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बम्बई के समान यहाँ भी बन चुकी हैं, थाना भी इतना डेवलप हो गया, नियर बाय डिस्ट्रिक्ट है थाना बम्बई में।
उसके बाद मुझे पता नहीं कब नींद आ गई। मेरी गाड़ी करीबन करीबन पाँच किलोमीटर नाइन्टी की स्पीड में चली है हाईवे पर, और जब मेरी आँख खुली तो मेरी गाड़ी यहाँ थी और यहाँ पर एक टेंपो खड़ा था स्टेशनरी। मुझे पता था कि मैं शायद बचूंगा भी नहीं, इतना ज़ोर से डैशिंग होने वाला था, नाइन्टी की स्पीड में गाड़ी चल रही है, सामने को ऑब्जेक्ट खड़ा है, और मैंने पैर को पता नहीं कहाँ एक्सीलेटर पे लगाया या ब्रेक पे लगाया, ज़ोर से पैर को दबाया और बैंग करके आवाज़ आई, गाड़ी पूरी गाड़ी स्मैश हो गई। मुझे यहाँ का बहुत ज़ोर से धक्का लगा, स्टर्नम बोन का, छाती की खड़ी हड्डी होती है यहाँ पर, यहाँ पर दो फ्रैक्चर हुए और रिब मसल्स के पास में भी काफ़ी मुझे मार लगी। लेकिन लकीली बाबा हमेशा ही उन बच्चों की मदद करता है जो तत्पर होते हैं उनके बच्चों की मदद करने के लिए। पच्चीस सालों से बस हृदय की विशालता, बुद्धि की दिव्यता बाबा ने दे के रखी है। The very essence and purpose of God is to give. भगवान का पर्पस ही है देना। जो व्यक्ति जो आत्मा देने के मोड में होती है ना, वो सदा ही बाबा से जुड़ी हुई है, वो अलाइंड है। वो जो मैंने अपने जीवन में पच्चीस सालों का इसका अनुभव किया है। तो उसके बाद लकीली एक साउथ इंडियन की दो बहनें थी, उनका एक ड्राइवर साथ में, छोटा बच्चा सात साल का, उनको पता लगा कि बहुत ज़बरदस्त कोई एक्सीडेंट हुआ है, तो पुलिस वाले भी आ गए पास में, बहुत मदद करने के तैयार हो गए। मैंने कहा मुझे अटैक वगैरह नहीं आया है, कोई शौक भी नहीं लगा है, लेकिन मुझे बहुत दर्द है यहाँ, मुझे थोड़ा टाइम दो संभलने के लिए, ताकि मैं घर वालों से बात तो कर सकूँ, मैं बात भी नहीं कर पा रहा हूँ अभी। तो वहाँ करीबन सवा घंटे तक मैं बैठा रहा, थोड़ा होश में आया, घर में फ़ोन किया तो फैमिली ने फिर मुझे हॉस्पिटल में पहुँचाया। वहाँ से सब आगे बंदोबस्त हुआ, कोई फ्रैक्चर नहीं था यहाँ, स्टर्नम बोन पर यहाँ दो फ्रैक्चर थे, वो भी बिफोर टाइम हील हो गए, एक महीने का प्लास्टर बंधा हुआ था, बीस दिन में ही खुल गया। उसके बाद जब ट्रॉमेटिक कंडीशंस में हम आ जाते हैं, मुझे किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा दुख है, वो बात बहुत पुरानी है, लेकिन आज भी मैं उस बात की, उस इमोशन की वजह से मैं जीवन में कहीं ना कहीं दर्दों को अनुभव कर रहा हूँ। वो चाहे नाराज़गी है, चाहे दुख है, चाहे चिंता है, चाहे भय है, चाहे अपराध बोध की भावना है, या फिर किसी बात को लेकर मुझे शर्मिंदगी है, I am feeling shameful. तो मैं तकरीबन तीन सप्ताह पहले यहाँ पर और एक विंग के लिए आया था, सर्विस सिक्योरिटी विंग के लिए। मुझे रहने के लिए रूम वैसे तो हार्मनी हाउस में मिलता है, इस बार बहुत भीड़ थी तो मुझे छठवें माले पर सीढ़ी पे चल के जाने के लिए रूम दिया था। और मेरे पैर में करीबन दो महीने से मेरा दाहिना घुटना बहुत ज़्यादा ज़्यादा सूज कर इतना बड़ा हो गया था। मैं जब डॉक्टर के पास गया कि डॉक्टर मुझे क्या हुआ, बोला आपके पैर में आर्थराइटिस हुआ है, संधिवात का ये बीमारी होती है आर्थराइटिस। मैंने कहा मुझे तो कभी आर्थराइटिस हो नहीं सकती, मैं योगा मास्टर हूँ, पच्चीस साल से दुनिया को मैंने सिखाया है, वज्रासन में रोज़ पैंतालीस मिनट बैठता हूँ, तो डॉक्टर ने कहा कि नहीं, टायर है ये, चलते चलते घिस जाता है, घिस गया है ये, जब तक चला सकते हैं चलाओ, नहीं तो रिप्लेस कराओ इसको, ऐसा कहा मुझे डॉक्टर ने। मेडिकल रिपोर्ट्स एक्सरे निकाला, उसमें बाकायदा कार्टिलेज पूरे घिस चुके हैं, ऐसा दिखा रहा था रिपोर्ट। तो 11 दिन तक मैंने पेन किलर लिया, एक महीने का पेन किलर दर्द की गोलियां डॉक्टर ने दी थी मुझे और एक ऑइंटमेंट लगाने के लिए दी थी, लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था। फिर मैं आयुर्वेद के पास गया कि शायद आयुर्वेद से कुछ फ़ायदा मिले। वहाँ भी तीन तीन गोलियाँ उन्होंने मुझे दिया, तेल दिया लगाने के लिए, रोज़ लगाते रहा, गोलियाँ लेते रहा, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मधुबन आना हुआ तो यहाँ पर मुझे बहुत पेन था, सीवियर। तब मैं तीन घंटा लाइब्रेरी में जाकर काफ़ी स्टडी की इस टेक्निक के पीछे फिर से, और फिर मैंने इसको टैपिंग करना शुरू किया और एक ही दिन में पचास टका दर्द मेरा दूर हो गया, एक ही दिन में। फिर तीन दिन में कंटिन्यूसली कैसे मैंने चेंज करते गए स्टेटमेंट्स, और अब मेरे को 95 प्रतिशत पूरा मेरा घुटना, वो घुटना ठीक हो चुका है जिसको डॉक्टर ने कहा है कि आपको आर्थराइटिक नी है पेन, जिसका कोई मेडिकल साइंस के पास इलाज नहीं है। टायर घिस जाने के बाद टायर को सिर्फ बदल ही सकते हैं या फिर उस टायर को कैसे भी करके चलाना, लेकिन वो पूरा ठीक हो चुका है। और उस दिन के बाद बहुत प्रेरणा मुझे मिली है कि मैं काफ़ी लोगों को मदद करूं और कर भी रहा हूं, हर क्लास में सिखाता हूं। तो हम चल रहे हैं हमारी आज की टेक्निक की तरफ, जिसको कहा जाता है emotional freedom technique, E F T. इसको शॉर्ट में कहते हैं टैपिंग। एक्यूपंक्चर से ये ली गई है। एक्यूपंक्चर में क्या करते हैं वो लोग, नीडल्स डालते हैं यहाँ पर जगह जगह पर। हमारे शरीर में पाँच हंड्रेड एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं जो चौदह मेरिडियंस में पूरे बॉडी में स्प्रेडेड हैं, फैले हुए हैं। ई एफ टी कैसे काम करती है? एनर्जी सारी जितनी भी अल्टरनेट थेरेपीज़ हैं, चाहे एक्यूप्रेशर है, पंक्चर है, रेकी है, प्राणिक हीलिंग है, आसन है, प्राणायाम है, मेडिटेशन है, ये सब हील करते हैं हमें। इसमें हम सारे इन अल्टरनेट थेरेपीज़ को लेकर क्या करते हैं, हम अपने शरीर में अस्त व्यस्त ऊर्जा, ये डिप्लेशन एनर्जी जो होती है उसको वापस हम रिजुनेट करते हैं। वैसे भी आपको मैं बेस बताता हूँ कि क्या बेस है इसका। रॉजर कोलाहन 1980 में ये रोगों का इलाज करते थे टीएफटी से, थॉट फील्ड थियरी के ऊपर। इन्हीं पॉइंट्स को लेते थे लेकिन अलग तरीके से। 1990 से लेकर गैरी क्रेग, गैरी क्रेग नामक व्यक्ति ने इसका ईजाद किया है। देखिए, इसका नाम है E F T, emotional freedom technique. हमारा हर नकारात्मक विचार मेरे शरीर के अंदर चौदह चैनल्स होते हैं, मेरिडियंस, उसकी ऊर्जा अस्त व्यस्त हो जाती है, डिसरप्टेड हो जाती है, और उसी डिस्टर्ब एनर्जी की वजह से मेरे अंदर नेगेटिव इमोशंस आते हैं। दुख का भय, भय के विचार करो तो भय की फीलिंग्स आएगी, दुख के विचार करो तो दुख की फीलिंग्स आएगी, चिंता के विचार करो तो चिंता की feelings. Every thought creates the emotion, feeling generate करता है वो। और ये जब हमारे अंदर जब नेगेटिव इमोशंस डेवलप होते हैं तो फिर मेरे ऊर्जा के शरीर में क्लॉट्स बनते हैं, जिसको हम बोलते हैं ग्रंथियां, क्लॉग, एनर्जी वहाँ अटक जाती है बिल्कुल, और फिर हमारे इन शरीरों में पीड़ा होती है। अगर मुझे कहीं पर भी किसी भी प्रकार का शरीर का कोई दर्द है, चाहे मेरे घुटनों में दर्द है, चाहे मेरे टांगों में दर्द है, चाहे मेरे कमर में दर्द है, मेरे सर में दर्द है, मेरे पेट में दर्द है, इसका एक ही अर्थ है कि इस समय मेरे शरीर में प्राण की जो ऊर्जा है वो अस्त व्यस्त है, डिस्टर्ब है, रेस्टलेस है। मैं अगर टैपिंग करके जो, जो टिप्स हैं, उंगलियों के जो टिप्स हैं, इनको जब हम अलग-अलग स्थानों पर रखते हैं, जैसे मन की एकाग्रता करता है, अगर मेरे शरीर में अगर वायु का रोग ज़्यादा है, प्रकोप ज़्यादा है, तो मुझे पैरालिटिक अटैक, जोड़ों का दर्द, सर्विकल स्पॉन्डिलाइटिस या पार्किंसन की डिजीज़ होती है। तो वापस हम क्या करते हैं, उसमें इस वायु की उंगली को अंगूठे के रूट पे ले जाते हैं, आधार पर इसको बंद कर देते हैं, जिसको बना कहा जाता है वायु मुद्रा। कहने का अर्थ क्या है कि हमारे ही शरीर में कुदरत ने उंगलियों के टिप्स में पूरी की पूरी एनर्जी को एसिमिलेट वापस करने के लिए सारे तत्व बनाए हैं, जिसको मुद्रा विज्ञान कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम इनकी उंगलियों के टिप्स को, क्योंकि यहाँ से सारे मेरिडियंस पास होते हैं, तो जब हम अपने हाथों की उंगलियों से उस स्थान पर टैपिंग करते हैं तो सिर्फ ये मेरा जो मेरिडियन टैपिंग नहीं हो रहा है, लेकिन मेरे तीनों ही उंगलियों के मेरिडियंस भी टैपिंग होते हैं, उसका भी फ़ायदा हमें मिलता है। एक दर्द के लिए मैं टैपिंग कर रहा हूँ, मेरा दूसरा दर्द ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाता है, इसका अनुभव मैं बताऊँगा आगे। और इसके जो वाइब्रेशन होते हैं, इसके जो स्पंदन होते हैं, मैं जब ऐसी कंटिन्यूस टैपिंग करता हूँ तो उसके स्पंदन भी उस पॉइंट को ज़्यादा स्टिमुलेट करते हैं। इसलिए हम टैपिंग हमेशा ही कैसे करेंगे, उंगलियों के टिप से। ये तीन उंगलियां सभी ऐसी रखो, ज़्यादा उंगलियां हम इसलिए यूज़ करते हैं कि हमारी टैपिंग बराबर उस जगह पर फर्म हो। और दूसरा, एक से ज़्यादा उंगलियां इसलिए यूज़ करते हैं कि एक तो पहले कि हमारा फर्म टैपिंग हो उस जगह पर, दूसरा हमको उसका फ़ायदा ज़्यादा मिले, राइट। तो यहाँ पर सात बार कोई भी मानसिक तनाव है, मैं बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हूँ, मैं बाबा को याद करने के लिए बैठा तो हूँ, लेकिन मेरा मन याद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है किसी भी बात की वजह से, तो मतलब मेरे शरीर में उस समय क्या है, एनर्जी इम्बैलेंस है। अगर मैं कुछ भी न कहते हुए मेरे पास इस वक्त दुख की पीड़ा, इसको हम नापते हैं कोई भी ट्रीटमेंट देने के पहले जीरो से दस तक। जीरो मतलब मुझे उस बात की चिंता, उस बात का दुख, उस बात की नाराज़गी, उस बात का भय कितना है। जीरो मतलब अब कुछ नहीं है, zero, absolutely I am free from that. दो मतलब माइल्ड, दो मतलब माइल्ड में थोड़ा सा दर्द है। चार अगर मैं अपने नंबर दूं उसको पीड़ा को, तो उसको मॉडरेट कहते हैं। सीवियर मतलब ज़्यादा, वेरी सीवियर मतलब आठ पॉइंट पे आप आ गए, बहुत ज़्यादा दर्द। और वर्स्ट पॉसिबल, समझो अचानक किसी का एक्सीडेंट हुआ है और आपको कोई अजीज़ उसमें शरीर छोड़ दिया है, और मैं आपको कहूँ कि इस समय आपको दुख की पीड़ा कितनी है, तो आपको कहोगे दस में से दस इतना दुख है मुझे कि हम अपने आपे में ही नहीं हो सकते। उसमें हम अपनी जो लेवल होती है इंटेंसिटी को हम नाम देते हैं जीरो से दस तक, दस उसकी लेवल है। तो कोई भी ट्रीटमेंट देने के पहले आपको क्या करना चाहिए, एक लंबी गहरी सांस लेना चाहिए, फिर मुझसे सांस बाहर निकालना चाहिए। पानी का प्रयोग हमेशा ही टैपिंग के बाद या टैपिंग के दौरान या टैपिंग के पहले करना चाहिए, क्योंकि हाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन अगर बॉडी में होगा तो ये काम स्लो करती है। The body should be hydrated, इसके लिए पानी थोड़ा सा, भले एक गिलास का चौथा हिस्सा भी आप पानी पी सकते हैं। अगर ट्रीटमेंट करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, सारे के सारे पॉइंट्स को जानेंगे। ये पॉइंट सभी को ध्यान में आया? इसको क्या कहते हैं, karate chopping point, KC point बोलते हैं इसको शॉर्ट में, केसी पॉइंट। अब दूसरी पॉइंट हम चल रहे हैं जो हम आठों ही उंगलियों से टैपिंग करते हैं टॉप ऑफ the head पे, सर के ऊपर सभी लाओ यहाँ पर दोनों हाथों की उंगलियों को, और वह बहुत ही जेंटली टैपिंग करो सात बार, one two three four five six seven, right. दूसरा पॉइंट होता है आंख का जो आईब्रो है ना, आईब्रो का जो अंदर वाला भाग है, आईब्रो इनसाइड, ये देखिए इंडेक्स फिंगर, पहली उंगली और बड़ी उंगली दोनों को आपस में मिलाएं और दोनों की टिप्स को हम आईब्रो के अंदर वाले भाग में यहाँ पर ऐसे रख के टैपिंग करो। चश्मा जिन्होंने पहना चश्मा निकाल के रखें। यहाँ पर सात बार टैपिंग करो आईब्रो इनसाइड पॉइंट में दोनों ही उंगलियों से टिप्स से, one two three four five six seven. तीसरा पॉइंट होता है आंख के साइड में, ये मेरी आंख है, ये इसका सेंटर पॉइंट है, बिल्कुल इसके पास में पहले दोनों उंगलियां आप रखो यहाँ पर, यहाँ हड्डी दिखती है कि नहीं, हड्डी है यहाँ पर, आया समझ सभी को यहाँ पर। अब यहाँ पर सात बार बड़ी बहुत ही जेंटली टैपिंग करो, one two three four five six seven. तीसरा पॉइंट हुआ। चौथा पॉइंट आंख के बिल्कुल नीचे यहाँ पर गाल के पास जो हड्डी होती है चीक बोन, यहाँ हाथ रखो, दोनों उंगलियां है ना यहाँ हड्डी, यहाँ पर वापस सात बार टैपिंग करो, one two three four five six seven. पांचवा पॉइंट होता है नोज़। नोज़ मतलब यहाँ जो मेरा जो ऊपरी होंठ है इसके बीच में जो ट्रायंगल बनता है, बिल्कुल इसके सेंटर में ये पॉइंट होता है, इसको हम कहते हैं नोज़ पॉइंट। पांचवीं नंबर की पॉइंट है ये। यहाँ पर अगर हम दोनों ही उंगलियों से टैपिंग करेंगे तो शायद बीच वाली पॉइंट दबे ही नहीं, टैपिंग ही नहीं हो उसको, इसलिए हम इसको दो उंगली से कर सकते हैं टैपिंग। दो उंगली से यहाँ पर सात बार सभी नोज पॉइंट पर टैपिंग करो, one two three four five six seven. छठवां नंबर का पॉइंट होता है चिन पॉइंट। चिन पॉइंट ये नहीं है, इसका गुरु जो मेरा लोअर लिप है, जो मेरा निचला होंठ है, उसके बीच में जो गुरु बनता है, यहाँ पर हल्का सा गड्ढा बनता है, वहाँ पर ये पॉइंट आता है चिन पॉइंट। यहाँ पर सात बार सभी टैपिंग करो, one two three four five six seven. सातवां नंबर पॉइंट कॉलर बोन। आप चाहें तो एक हाथ से टैप कर सकते हैं, चाहे तो दोनों हाथों से। कॉलर बोन जो यहाँ पर नुकली हड्डी होती है दोनों साइड यहाँ पर शोल्डर के पास में सभी इसको टैपिंग करें सात बार। One two three four five six seven. Last point आठवां पॉइंट होता है बगल के नीचे, जो बगल है आपकी अंडर the arm, इसके चार उंगली नीचे जाना है और यहाँ पर सात बार आपको टैपिंग करना है। One two three four five six seven. Relax. जहाँ भी मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ, रेस्टलेस हूँ, मन में तूफान मचा हुआ विचारों का, कोई ऐसी बात मिली है, किसकी कोई ऐसी बात आज से किसी ने मुझसे कह दी है कि मैं बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हूँ, बहुत ज़्यादा मैं उलझ गया हूँ, तो आपको कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप टैपिंग करोगे ना सात बार, यहाँ वापस एक बार टैपिंग करते हैं सभी पॉइंट्स पे। इसको खास पॉइंट हम यहाँ पे इशू बाद में देंगे, पहले हम वापस रिवाइज करते हैं। यस, जहाँ भी मैं फिर से बता रहा हूँ कि मैं बाबा के लिए योग लगाने बैठा हूँ, लेकिन मेरा मन आज बहुत विचलित है, क्योंकि जब तक हम अपने बाहरी मन को शांत नहीं कर पाते हैं, राजयोग की दूसरी अवस्था जहाँ हम अपने आप को आत्मिक स्वरूप में अनुभव करते हैं, तीसरी अवस्था में हम आत्मा को परमात्मा से शिव बाबा से कनेक्ट करते हैं, और चौथे में उसके द्वारा प्राप्त की हुई उनके सानिध्य में जो अतीन्द्रिय सुख और परम आनंद की अनुभूति हम करते हैं, साधक करता है, उसको चौथी अवस्था कहते हैं राजयोग की। लेकिन जिसका मन विचलित होता है, मन में तूफान मचा हुआ विचारों का, वो कभी योग नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि एकाग्रता ही सधती नहीं है उनकी। सेकंड स्टेज में भी नहीं आ पाते हैं, थर्ड तो कनेक्शन फिर अटेनमेंट्स होता है। तो रेडी चलें सभी। अब मैं बता रहा हूँ किसके लिए, जहाँ मुझे बहुत ज़्यादा दुख है, इतना दुख है कि बेअंत है वो, जिसको अगर मैं नंबर दूं, इंटेंसिटी को उसकी, उसकी जो तीव्रता है वो दस में से दस होगी, राइट। यहाँ आओ सभी कराटे पॉइंट पे, सात बार टैपिंग करो फिर से, तीन उंगलियों से टिप्स से, one two three four five six seven. बहुत ही जेंटल टैपिंग, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, not like this, you tap it very gently, very gently, firm उसी जगह पर हो, लेकिन tapping has to be very gentle. Top of the head पे आओ सभी, सात बार टैपिंग करो, one two three four five six seven. अब पहली उंगली और बीच वाली उंगली दोनों को मिलाओ आपस में टिप्स को, और आंख का जो अंदर वाला भाग है इसको सात बार टैपिंग करो, one two three four five six seven. आंख के साइड में तीसरा नंबर पॉइंट है ये, आंख के साइड में one two three four five six seven. Under the eye, आंख के नीचे one two three four five six seven. Nose one two three four five six seven. Chin one two three four five six seven. Collar bone, collar bone one two three four five six seven. Last में हम कर रहे हैं अंडर the arm, यहाँ से चार उंगली नीचे चले जाएं, कोई भी हाथ आप कोई भी साइड आप ले सकते हैं, one two three four five six seven. Relax.
लंबी गहरी सांस ली, उसके बाद जैसे ही हम टैपिंग करते हैं, तनाव की वजह से, स्ट्रेस की वजह से मेरे शरीर में स्ट्रेस हार्मोन्स कार्टिसोल बहुत ज़्यादा डेवलप होती है, जिससे वजह से मेरा blood pressure, diabetes, pulse rate high हो जाता है। जैसे ही मैं टैपिंग करता हूँ तो मेरा जो पैरासिम्पैथेटिक अराउजल होता है, जिसकी वजह से मैं शांत हो जाता हूँ। जैसे हम शांत हो जाते हैं तो हम आगे बाबा को योग मेडिटेशन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अब हम चल रहे हैं इश्यूज़ की तरफ। यस,
जो हम कर रहे हैं ये एक ही हाथ पे दूसरी साइड हमें एक ही करना है।
कोई भी हाथ पे कर सकते हैं। हाँ, एक ही हाथ पे।
लाइक ये भी जो अंडर ओनली वन
कोई पॉइंट यहाँ करो, कोई पॉइंट यहाँ करो, कोई रूल नहीं है इसका। आपने पहले पॉइंट सब,
ये तो ठीक है, हमने दोनों साइड किया, यहाँ दोनों हाथ किया, यहाँ भी दोनों साइड किया, और ये भी चलो एक है, बट how about like यहाँ भी हमने हाथ पे यहाँ नहीं कर, दूसरे पे नहीं करना है, ये जरूर
हाँ हाँ, दोनों साइड में कहीं भी कर सकते हैं पॉइंट।
नहीं, ओनली वन साइड एक।
हाँ, only one side, only one side, only one side. और अगर समझो आप एक हाथ से करना चाहते हैं, यहाँ पर टैपिंग, यहाँ पर टैपिंग एक हाथ से, तो भी आपको काम करेगा। लेकिन मैंने क्यों बताया है कि ज़्यादा अगर हम उंगलियों को यूज़ करते हैं तो मेरिडियंस को इफेक्ट ज़्यादा मिलता है, ज़्यादा वाइब्रेशन मिलता है और ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। लेकिन एक ही साइड से अगर मैंने इसको यहाँ टैपिंग किया, फिर इसको यहाँ टैपिंग किया, nothing wrong. I can tap it here with this hand, I can tap it here like this with this hand. मैं चाहे तो इस तरफ टैपिंग करूं, चाहे तो इस तरफ टैपिंग करूं, चाहे तो दोनों हाथ से टैपिंग करूं, या इस हाथ से यहाँ टैपिंग करूं, नथिंग is condition here. सबसे खूबसूरत चीज़ ई एफ टी की टैपिंग की यही है कि इसमें कोई बंधन नहीं है। आपको अगर इसके ऊपर एक प्रतिशत भी विश्वास नहीं है तो भी ये काम करती है। This the beauty of this technique. आपको नहीं तो क्या होता है, हमेशा विश्वास होना चाहिए। यहाँ उसको विश्वास नहीं, वो काम करेगी करेगी, बाउंड टू बी। तो अब हम चल रहे हैं इश्यूज़ की तरफ। मैं आपको बता रहा हूँ, एक कभी बीच में कोई प्रोग्राम चल रहा था, तो ख़त्म होने के बाद सारे लोग बाहर जाने लगे। तो एक बूढ़ी माता जी बहुत ज़ोर से खांसने लगी, बहुत ज़ोर से खांसने लगी, और सारे उसके घर के परिवार के सात आठ लोग थे, उसके आसपास खड़े हो गए। उसकी खांसी रुक रही नहीं है। तो उसको भी मैंने टैपिंग करके दो मिनट के अंदर उसकी खांसी शांत हुई है। आगे मैं जाऊंगा प्रॉक्सी टैपिंग पर। तो पहले हम कोई भी इशू को ले रहे हैं। अब आपके सामने जितने भी यहाँ बैठे हैं, कोई भी शारीरिक दर्द है जिनको, कोई भी शारीरिक दर्द है, घुटनों का दर्द है, कमर का दर्द है, पेट का दर्द है, कंधे का दर्द है, सर्वाइकल का दर्द है, तो आपको क्या कहना है? दिस मतलब मेरे दोनों ही घुटनों में इस वक्त बहुत दर्द है। लगातार टैपिंग करते जाना है, उसके साथ अपने इश्यू को बोलना है, मेरे कमर का दर्द, मेरे घुटने का दर्द, मेरे टांगों का दर्द, मेरे बाईं तरफ के एंकल में दर्द, स्पेसिफाई करो उसको बराबर क्या है। उसके साथ हमको ई एफ टी का पॉजिटिव एफर्मेशन बोलना पड़ता है। जिस दिन जिस समय हम स्वीकार कर लेते हैं कि मुझे पीड़ा है, इसका मतलब ये है कि हमने ये स्वीकार किया है कि पीड़ा का कारण मैं ही हूँ, और जब हम उस बात को स्वीकार कर लेते हैं तो कायनात तत्पर हो जाती है आपको हील करने के लिए। Acceptance is such a beautiful thing. तो कोई भी आपको तकलीफ है तो वो आपको कहना है, उसके साथ ईएफटी का पॉजिटिव स्टेटमेंट सभी मेरे साथ कहेंगे। जैसे मैंने इशू कहा है, मेरे दोनों ही घुटनों में बहुत ज़्यादा इस वक्त दर्द हो रहा है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। आपको स्टेटमेंट कहना जो मेरे साथ सभी कहोगे, पहले हम अंग्रेजी में कह के दिखाता हूँ, फिर हिंदी में कहेंगे। सभी कहो, I deeply and completely love and accept myself. मैं हर तरह पूर्ण रीति से अपने आप को प्यार करता हूँ और स्वीकार करता हूँ। ये ईएफटी का पॉजिटिव एफर्मेशन है ये, जो आपको यहाँ पर जब हम टैपिंग करते हैं तीन बार नेगेटिव आपका इशू जो तकलीफ है और ईएफटी का पॉजिटिव एफर्मेशन दोनों को मिलाकर हमको लगातार कराटे चॉपिंग पॉइंट पर टैपिंग करते जाना है और तीन बार इसको कहना है, राइट। और उसके बाद जो भी मुझे दर्द है उस दर्द को मुझे यहाँ पर अलग-अलग पॉइंट्स पे कहना है। एक बार, दो बार, तीन बार। हो सकता है कि एक ही बार के टैपिंग में आपका दर्द निकल जाए, लेकिन अगर दर्द बहुत पुराने हैं, क्रॉनिक पेन्स हैं, तो फिर मैं आपको और भी आगे इसका बताऊंगा क्या विस्तार होता है। तो अब है ना, आप क्या करिए, घुटने में दर्द कितनों की ज़्यादा तकलीफ यहाँ घुटनों के दर्द की है या आर्थराइटिस की है, किसकी तकलीफ है? घुटनों की, घुटनों की ज़्यादा है। तो मैं ना घुटने को दर्द को लेकर कर रहा हूँ, और आप लोग जिनको घुटनों को दर्द के लिए नहीं करना है, आपका कोई भी इशू है, समझो आपकी कोई बात की चिंता है, कोई बात की नाराज़गी, आप निगेटिव इमोशंस को भी कर सकते हैं। किसी बात को लेकर आपको बहुत ज़्यादा दुख है आज भी, भले वो चालीस साल पुरानी बात है, आप कह सकते हैं यहाँ पर अपने मन में, वैसे आवाज़ के साथ कहना चाहिए लेकिन मैं क्योंकि करा रहा हूँ घुटनों के लिए, तो आप क्या कह सकते हैं, मुझे इस बात का बहुत दुख है कि मेरे अपने ही घर वालों ने मुझे अपना नहीं माना है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। हमेशा ही बच्चों की चिंता लगी रहती है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। मुझे उस बात को लेकर बहुत नाराज़गी है। जो बात सामने है उसको फील करो और फिर को अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। रेडी? मैं घुटनों के लिए करा रहा हूँ, लेकिन आप सभी, मैं कहूँगा ये मतलब आपका इशू जो भी है, इस वक्त आपके गर्दन में दर्द है, कंधे में दर्द है, या घुटनों में दर्द है, या कोई पीड़ा है, इमोशन है, कोई भी चिंता है, भय, एक टाइम एक ही लेना, भय, चिंता, दुख, या फिर आ, कह सकते हैं कि नाराज़गी है, या गिल्ट फीलिंग, अपराध बोध की भावना है। तो सभी है ना, पहले एक लंबी गहरी सांस लो अपनी पीड़ा की लेवल को अंदाजन नापो, जीरो से दस तक। दस मतलब बहुत ज़्यादा, आठ मतलब दस मतलब बेइंतहा मुझे दर्द है, आठ मतलब बहुत ज़्यादा दर्द है, छः मतलब ज़्यादा दर्द है, मॉडरेट मतलब दर्द है और माइल्ड मतलब थोड़ा सा दर्द है। आप कोई भी जो जिसके लिए हम टैपिंग कर रहे हैं, आप सभी साथ में मिलके आप है ना अपने उस लेवल को, उस वेदना की स्केल को नापो, राइट। अभी हम शुरू कर रहे हैं टैपिंग को। सभी कोई भी एक हाथ ले लें, दाहिने हाथ वाले दाहिने हाथ से टैपिंग करेंगे, राइट हैंड जो डोमिनेटिंग है, लेफ्ट हैंड वाले लेफ्ट हैंड से, किसी से भी कर सकते हैं। मैं घुटनों के दर्द के लिए करवा रहा हूँ ये, जिनको घुटनों के दर्द के लिए करना है वो उसके लिए कहते रहेंगे मेरे साथ, नहीं तो अपने मन में आप जो भी पीड़ा है, चाहे इमोशनल पेन है या फिजिकल पेन है, शारीरिक दर्द है या मानसिक पीड़ा है, उसको आप कहते हुए साथ में कहोगे फिर भी मैं अपने आप से प्यार करती हूँ, स्वीकार करती हूँ, राइट। चलिए हम कर रहे हैं। मेरे, बोलो जोर से मेरे साथ सभी, मेरे दोनों ही घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। मेरे घुटनों के दर्द ने मुझे चलने फिरने से भी लाचार बना दिया है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करती हूँ, स्वीकार करती हूँ। डॉक्टर कहते हैं कि आपको आर्थराइटिस हुआ है, जिसके वजह से आपके दोनों घुटने बेहद पीड़ा में हैं, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करती हूँ, स्वीकार करती हूँ। तीन बार हुआ। अब आपको नेगेटिव इश्यू पे आ रहे हैं हम, टॉप ऑफ द हेड पे। जिनका जो इश्यू है वो कहेंगे, और जिनको घुटने के दर्द के लिए कर रहे हैं वो घुटने का दर्द मेरे साथ में उसको एफर्मेशन दे रहा हूँ। दोनों ही घुटनों का दर्द, बहुत ज़्यादा दर्द, घुटनों के दर्द के वजह से मैं उठ बैठ भी नहीं सकती हूँ, बहुत ज़्यादा घुटनों का, एक अक्षर भी कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द। घुटनों के दर्द की वजह से मैं, मैं कहीं ज़मीन पर बैठ, मैं घुटनों को मोड़ नहीं पाता हूँ, बहुत पीड़ा है मुझे घुटनों की, बहुत ज़्यादा दर्द है मुझे घुटनों का। एक राउंड हुआ, एक राउंड में भी इश्यू ठीक हो सकता है, लेकिन हम तीन राउंड और करेंगे। रेडी? एक अक्षर भी कह सकते हैं आपको, जो जिसके लिए आप कर रहे हैं टैपिंग उसके लिए वो कहते रहो। घुटनों का दर्द हमेशा घुटनों का दर्द बना रहता है, कितने साल हो गए घुटनों के दर्द ने मेरे पीछा नहीं छोड़ा है, मुझे डिसेबल करके रखा है घुटनों के दर्द ने, बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द, सीवियर नी पेन्स। अगर आपके एक घुटने में दर्द है तो आप कहते हैं मेरे दाहिने घुटने का दर्द। अगर घुटनों के दर्द के साथ में अगर आपको घुटने में सूजन है, घुटने में अकड़न है, वो भी कह सकते हैं मेरे दोनों ही घुटनों में सूजन, अकड़न, दर्द है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। मेरे दोनों ही घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहा रहता है, घुटनों का दर्द।
बहुत ज़्यादा दर्द, हमेशा ही दर्द बना रहता है। दर्द की वजह से मैं न चल सकती हूँ बराबर, न उठ बैठ सकती हूँ। बहुत ज़्यादा दर्द की वजह से मैं परेशान रहती हूँ। घुटनों का दर्द, बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द। डॉक्टर कहते हैं कि आपको आर्थराइटिस हुआ है, आपके सांधे घिस गए हैं, अब आपके घुटनों को रिप्लेस कराना पड़ेगा। लास्ट राउंड चल रहे हैं हम। बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द, सीवियर नी पेन, बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द, हमेशा ही दर्द बना रहता है। पेन किलर्स लेने के साथ थोड़ा सा दर्द होता है, थोड़ा सा राहत मिलती है, लेकिन गोलियों का असर ख़त्म होते ही घुटने फिर से दर्द करने लगते हैं। मैं बहुत परेशान हूँ अपने दर्द की वजह से, बहुत ज़्यादा दर्द है मुझे। अपना अपने इशू ले रहे हैं सभी, मैं कॉमन करवा रहा हूँ। लास्ट राउंड लेंगे हम। घुटनों का दर्द, बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द, हमेशा ही घुटनों का दर्द बना रहता है। घुटने के दर्द की वजह से मैं बेहाल हो जाती हूँ, मैं चिंतित हो जाती हूँ घुटनों के दर्द की वजह से। घुटनों के दर्द ने मुझे डिसेबल करके रखा है। बहुत ज़्यादा घुटनों का दर्द, सीवियर नी पेन्स। लंबी गहरी सांस लो। जिस जिसने जो जो इशू लिया था, पहले आपने अपनी इंटेंसिटी को नापा था, अब आपकी इंटेंसिटी की लेवल क्या है मुझे बताइए, शेयर करिए। किन का दर्द कम हुआ है, लेवल नीचे आई है, भले एक पॉइंट से, दो पॉइंट से, तीन पॉइंट से। यस, इस पेन के लिए आप टैपिंग कर, हाँ पहले कितना था आपको? पहले से कुछ कम लगा है। घुटनों का दर्द ना, वेरी गुड, तालियां बजाइए सभी। देखा इफेक्ट। और किसको अनुभव हुआ है? Any pain? Yes please. Migraine समझो पहले छः था, अभी कितना हुआ है? चार, चार तक आया, टू तक आया है। देखा, पहले चार था उनकी लेवल, अभी दो तक आ गई लेवल। अगर आप और टैपिंग करोगे ना, आप अभी के अभी अपनी लेवल को जीरो तक ला सकती हैं। और दो बार टैपिंग करो, और एक बार तीन बार टैपिंग करो। जैसे टैपिंग करोगे फिर अपनी लेवल को नापो, it can be to zero. अभी कभी हो सकता है इस समय। यस यस, आप बता रही थी ना,
मेरा भी काफ़ी मतलब कम है परसेंटेज मतलब करीब दो तीन percentage.
very good, it is come down, very good. कहाँ घुटनों का ही दर्द है आपको? आपको बहन जी आप बताइए। हाँ, कमर और घुटने में दर्द था, तो कमर और घुटने का जब दर्द है ना, तो आप दो इश्यू को एक साथ नहीं ले सकते हैं। आप पहले कमर का दर्द का लो, फिर घुटने का दर्द का लो। एक बार आपने ये ट्रेनिंग पूरी की, उसके तुरंत बाद आप पानी का थोड़ा पी के फिर आप दूसरे इश्यू को ले सकते हैं। एक दिन में आप दस इश्यूज भी ले सकते हैं। और बहुत ज़्यादा पीड़ा है तो सिर्फ टैपिंग करते रहो, करते रहो, करते रहो। एक बात और बताता हूँ कि मैंने जब अपने घुटने की तरफ देखा, मुझे डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि आपका घुटना करीबन तीन हफ्ता पहले की बात है, मैं मधुबन आया हुआ था सर्विस सिक्योरिटी विंग के लिए, तो मेरा घुटने में बहुत सूजन थी। बिल्कुल मुझे लगता था मैं ज़मीन पर बैठ, मैं योगा के लिए नीचे कैसे बैठ सकूँगा।
मैं पैर को लंबा करके थोड़ी प्राणायाम करूँगा, मुझे बहुत ऐसा लगता, ऑकवर्ड लगता था। तो मैंने फिर इसको देखे ध्यान से, मैंने कैसे टैपिंग करना चालू किया। स्टेटमेंट को बदली करना होता है। मैंने जैसे ही इसकी बहुत ज़्यादा पीड़ा थी, सूजन थी, दर्द था और अकड़न थी, तो मैंने जब ट्रीटमेंट देना अपने आप को चालू किया तो मैंने क्या कहा, मेरे दाहिने घुटने में बहुत ज़्यादा दर्द, सूजन और अकड़न है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। तीन बार मैंने दाहिने घुटने को स्पेसिफाई किया, बहुत ज़्यादा दर्द है, सूजन है, अकड़न है, फिर भी अपने आप से प्यार करता हूँ। तीन बार लगातार कराटे चॉपिंग पॉइंट पर टैपिंग करते हुए अपने इश्यू को कहते हैं, इसको हम कहते हैं सेटअप स्टेटमेंट, जहाँ आपका निगेटिव इश्यू होता है, जो आपको तकलीफ है, उसके साथ में पॉजिटिव ईएफटी का एफर्मेशन, मैं अपने आप से फिर भी प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ, क्षमा करता हूँ, बोल सकते हैं आप। फिर मैंने टैपिंग करना चालू किया, दाहिने घुटने का बहुत ज़्यादा दर्द, पीड़ा भी है, अकड़न भी है, इस घुटने के दर्द की वजह से मैं अपने आप को बहुत असहाय पा रहा हूँ। मैं योगा टीचर होने के बावजूद कैसे काम करा पाऊँगा, ये बहुत ज़्यादा पीड़ा है मुझे, सूजन इतनी सारी, डॉक्टर की दवाइयाँ काम नहीं कर रही हैं। ऐसे करके तीन तीन चार चार राउंड मैंने टैपिंग किया, तो एक ही दिन में, एक ही दिन में मैंने सात आठ बार टैपिंग किया और मेरा दर्द आधा चला गया। Fifty percent was gone in a day's time. उसके बाद फिर मैंने जब टैपिंग करना चालू किया तो यहाँ पर जो भी इम्प्रूवमेंट होता है, जो भी आपको चेंज नजर आता है, मैंने अब क्या टैपिंग किया, मेरे घुटने में कम होती हुई सूजन, अकड़न और दर्द, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। मेरे घुटने में अब दर्द की पीड़ा कम होती हुई, या ये जो रहा हुआ दर्द है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। फिर मैंने नेगेटिव लिया और फिर मेरा और दर्द कम हुआ, तो फिर मैंने क्या टैपिंग किया, स्टेटमेंट बदली करते चले जाते हैं। फिर मैंने क्या टैपिंग में कहा, थोड़ा सा जो दर्द, अकड़न और सूजन मेरे दाहिने घुटने में रही हुई है, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। तीन बार मैंने स्टेटमेंट कहा, फिर थोड़ा सा रहा हुआ दर्द, थोड़ी सी रही हुई सूजन, थोड़ा सा रहा हुआ ही अकड़न। उसके बाद है ना, ऐसे करते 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 है ना, जैसे ही आप टैपिंग करते जाओगे ना, मेरे शरीर में अगर नासूर दर्द बने हुए हैं, उसका कारण फिजिकल तो होता है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इमोशनल पेन होता है। तो आपको टैपिंग करते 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 कोई ना कोई ऐसा इमोशन सामने आएगा, जैसे मेरे अंदर से आवाज़ आई कि बलराम याद कर जब एक्सीडेंट हुआ था, तेज स्पीड में गाड़ी चल रही थी और तुझे पता था कि अब मेरा एक्सीडेंट हो, शायद मैं बचूं या ना बचूं। तो मैंने फिर अपने दर्द को जो और उतारने के लिए कौन सा स्टेटमेंट लिया, मैंने उस फीलिंग को लिया। मैं जानता हूं कि जब मेरी आंख खुली, सामने टेम्पो था खड़ा हुआ, मुझे पता था कि गाड़ी इतने ज़ोर से डैशिंग करेगी, शायद मैं बच भी नहीं पाऊंगा। I am very much, I was very much terrified at time. उसके बावजूद मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। तीन बार मैंने कहा। उसके बाद फिर और अलग टेक्निक आगे आती हैं, फिर उस टेक्निक में हम जा सकते हैं, मूवी बना सकते हैं आपके पीड़ा की, जो भी पीड़ा है आपको लाइफ में, कितना भी पुराना दुख है, कितनी भी पुरानी चिंता है, कितना भी पुराना भय है, कितनी पुरानी नाराज़गी, तीन मिनट की आप कोई भी एक पिक्चर बना सकते हैं, उसको नाम दे सकते हैं जो भी आप चाहें। तो फिर मैंने क्या किया, पहला सवाल अपने आप से पूछा, क्या हुआ? एक्सीडेंट हुआ। कब हुआ? जब मैं सैनिक स्कूल से वापस लौट रहा था, जहां मैं गया था उसके आधे रास्ते पर कल्याण के आसपास मेरी आंखें थोड़ी नींद में आने लगी। जब आंख खोली तो सामने कोई चांस नहीं था बचने का। टेम्पो देखा, गाड़ी बहुत तेज स्पीड चल रही थी। एक सेकंड के अंदर ही बैंग, बहुत जोर से आवाज आया, गाड़ी पूरी स्मैश हो गई और मुझे बहुत जोर से स्टर्नम का मार लगा। क्या हुआ? एक्सीडेंट की वजह से डर लगा, निगेटिव इमोशन। कब हुआ? जब मैं वापस आ रहा था वहां से। कहाँ हुआ? थाना के आसपास में, हाईवे पर। Who was involved? कौन था उसमें? कोई बातें जहां हमारे घर परिवार वाले उसमें इन्वॉल्व होते हैं, चाहे हमारे बच्चे हों या कोई भी हो, जिनकी वजह से हमें कोई ना कोई इमोशनल पेन हमारे अंदर घर करके मेरे सारे शरीर की पीड़ाओं को नासूर बना देता है। वो एक्चुअली इमोशनल पेन्स होते हैं, क्योंकि ये डॉक्टरों ने सिद्ध किया है कि जिनके शरीर में स्पाइनल जो तकलीफ होती है, डिजनरेशन नहीं है तो भी दर्द बना हुआ है। और मेडिकल साइंस में कई बार ऐसे प्रयोग किए गए कि एक्चुअली मेडिकली देखा जाए तो वहाँ क्या है, डिजनरेशन हुआ है लेकिन उनको कोई दर्द नहीं है। इसका मतलब मेरे शारीरिक पीड़ाओं का कारण ज़्यादातर मेरी इमोशनल पेन्स ही होते हैं। अगर वो रियल मानों में फिजिकल पेन्स हैं तो वो दवाइयों से, क्रीम से दर्द दूर होने चाहिए। फिर who was involve, मैंने कहा मैं अकेला ही गाड़ी चला रहा था। How did you feel? डर गया मैं उस समय। तो फिर मैंने डर को लेकर टैपिंग किया और आज अभी मैं क्या टैपिंग करता हूँ, बहुत कम दर्द है। मेरे को बहुत शौक़ है ज़मीन पर बैठ के मेडिटेशन करने का, बाबा की याद करने का। मैं पलंग पर बैठता हूँ तो भी क्रॉस फोल्ड करता हूँ, मुरली सुनने बैठता हूँ तो भी कुर्सी पर क्रॉस लेग पोजीशन बैठता हूँ। पर जब क्रॉस पोजीशन बैठता हूँ तो क्या थोड़ी देर के बाद मेरे यहाँ इतनी अकड़न आ जाती है, जब खोलता हूँ ना तो यहाँ पर बहुत दर्द होता है। तो अब मैं क्या कहता हूँ, मेरे दाहिने घुटने में जो बिल्कुल थोड़ी सी अकड़न रही हुई है, जो मुझे चलने फिरने में कोई तकलीफ़ नहीं होती है, लेकिन जब मैं पर पलथी मार के या फिर क्रॉस लेग पोजीशन बैठता हूँ, जब मैं आसन से बाहर आता हूँ तो मुझे दर्द होता है। फिर भी मैं अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। और आज मैं 45 मिनट भी बैठ सकता हूँ। अगर कहीं भी आज भी मैं सुबह जब बैठा तो अगर कहीं भी आपको दर्द होता है ना तो आप वहाँ टैपिंग कर सकते हैं। आया समझ में यहाँ तक सभी को? और कोई शेयर करना चाहेगा अपने जिनको फ़ायदा? हाँ हाँ, Tapping is very gentle. ये देखिए, हाँ देखिए, मुझे, मुझे अपने बात को रखने के लिए उसकी भावनाओं में बह जाना है। समझो, मैं टैपिंग कर रहा हूं यहाँ पर, मुझे बहुत दुख है। ऐसा कोई अपने माता-पिता से बात करता है? क्या समझते हैं आजकल के बच्चे? बहुत दुख है मुझे इस बात का। जेंटल टैपिंग करते रहो और इमोशन में अगर आप आ जाते हैं तो आने दो इमोशन में, और फिर जब पॉइंट फिर चेंज करते हैं यहाँ पर फिर दूसरा इमोशन, अगर कुछ नहीं आता तो चलता है। अब इशू कह रहे हैं the tapping can be for twenty times और फोर्टी टाइम्स आल्सो हो सकती है, nothing wrong in that, but you very gently keep on tapping. Okay, अब चलें आगे, क्योंकि आपका सारा,
दो या तीन बार करना है
हाँ हाँ
तो ये कितनी बार करना सात बार करना ना?
हाँ, सी एक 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 पॉइंट पर कम से कम सात बार टैपिंग करना चाहिए। मैंने ये पॉइंट लिया ना, one two three four five six seven, अगर उससे कम करोगे ना तो एनर्जी, एनर्जी में जो एनर्जी चैनल्स हैं ना बहुत लंबे होते हैं ना, कोई चैनल यहाँ से चालू हो रहा है, यहाँ से गुजर गुजर के गुजर गुजर के मेरे पेन के बाएं, बाएं तरफ जाके नीचे वो चैनल पूरा होता है, तो बहुत लंबा होता है ना, कम से कम सेवन टाइम्स, हाँ यस एवरेज सात से ज़्यादा करेंगे तो भी चलता है, लेकिन कम करोगे तो इफेक्ट कम होगा, इफेक्ट कम होगा उसका। ओके, क्योंकि सारा रिकॉर्डिंग हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है। मैं जो सोच के आया था आज एकदम बेसिक कराऊंगा, तो जो भी क्रॉनिक, जो भी, जो भी एक्यूट पेन है, अब कल रात को एक बीसीसीआई वाला का एम्पायर आया हुआ था, उनके आधी रात को दांत में दर्द होने लगा, उसने टैपिंग किया, मेरे दाहिने तरफ के दांत में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, फिर भी अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। दाहिने तरफ के दांत में अचानक ही दर्द उठा है, परेशान हो रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा, फिर भी अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। दाहिने दांत में बहुत ज़्यादा पीड़ा, फिर भी अपने आप से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। उसने फिर बोला दाहिने हाथ की, दाहिने दांत की, दाहिने तरफ के दांत की पीड़ा, दाहिने तरफ के दांत का दर्द, बहुत दर्द हो रहा है। कौन सा डॉक्टर है बोलिए मुझे, मुझे मिलेगा इस वक्त, बहुत ज़्यादा दर्द, severe pain in my right tooth. हाँ,
You have to prepare a commentary and then
feelings, it's the feeling. आप अपने आप को असहाय पाते हैं ना, जितना ज़्यादा उसको फीलिंग दोगे ना तो सबकॉन्शियस माइंड फीलिंग की भाषा समझता है, फीलिंग और इमेजेस, जिसको मोमेंट कहते हैं, जिसको हम फिल्म कहते हैं। तो ये हो गया जिसको अभी तक मैंने कराया, उसको कहा जाता है basic short recipe, basic short recipe, जिसमें अपने इशू को यहाँ पर कहते हैं और फिर आठ पॉइंट पर टैपिंग किया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। अभी एक जगह मैं गया था, वहाँ मेरे को वो बहन जी क्लास के बाद लेके, वो नहीं हमारे पति को बहुत गर्दन में दर्द है, तो पट्टा बंधा हुआ था और मुझे कहा कि भाई आप इनको चलो हमारे घर में। मैं गया क्लास के बाद उनके पास में, तो मैंने कहा कब से दर्द है आपको? बोला पंद्रह दिन से बलराम भाई ऐसी हालत ख़राब है कि मैं बिस्तरे से भी उठ नहीं पाया हूँ, मैं खाना भी नहीं खा सकता, इतना दर्द है मुझे। फिर एक बहन जी अभी मेरे पास बीच में केस आया था दिल्ली का, वो बहन जी को सत्रह साल से ज़िंदगी में इतनी पीड़ा है, इतनी पीड़ा है, इतनी पीड़ा है, कि हर पल वो टूटी हुई है। मैंने जब उसको टैपिंग कराना चाह रहा तो मेरे दुखों की ऐसी दास्तान है जो सुन के इंसान दहल जाए। इतनी सारी पीड़ाएँ, इतना सारा दर्द मेरी ज़िंदगी का, फिर भी मैं अपने आप से प्यार करती हूँ, स्वीकार करती हूँ। मेरी ज़िंदगी के ऐसे ऐसे दर्द हैं जिसको मैं बयान भी नहीं कर सकती। जैसे ही मैंने टैपिंग कराना चालू किया, she burst out, जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के रोने लगी। उस समय जहाँ आपकी पीड़ा बहुत ज़्यादा होती है, आपको कोई इशू कहना ही नहीं है, क्योंकि आप कह ही नहीं पाओगे। इमोशनली और आउटबर्स्ट, उसमें सिर्फ टैपिंग करते हो, आंखों में से आंसू आने दो, let it cry, it is a good sign कि आपका इमोशन रिलीज हो रहा है, आपका दर्द रिलीज होगा। इमोशनल पेन है तो फिजिकल पेन है, राइट। तो फिर ऐसे टैपिंग हम कंटिन्यूसली कराते हैं, धीरे धीरे लेवल वो आप टैपिंग करोगे दो बार, तीन बार, चार बार, छः बार, दिन में एक से लेकर दस बार तक टैपिंग कर सकते हैं, अलग अलग इश्यूज़ को लेकर टैपिंग कर सकते हैं। लेकिन रात को सोने के पहले मैं ज़रूर टैपिंग करके सोता हूँ। उठने के साथ ही,
कोई भी पेन के लिए है जैसे बैक पेन हो तो।
हाँ, कोई भी दर्द हो, कोई भी, मेरे मेरे कमर में दर्द हो रहा है, मेरे कमर के दाहिनी तरफ दर्द हो रहा है, मुझे साइटिका पेन है, साइटिका मेरे दोनों ही टांगों में मुझे बहुत परेशान कर रहा है, साइटिका मेरे दाहिनी तरफ खास करके मेरे हिप जॉइंट से लेकर मेरे घुटने के बीच में साइटिका, वो स्पेसिफाई करो, मेरे इस हिस्से में, पूरे घुटने में, पूरे पैर में दर्द, पूरे दर्द को नहीं तो फिर स्पेसिफाई कर सकते हैं, मेरे इस हिस्से में जो दर्द है बहुत ज़्यादा मुझे तकलीफ दे रहा है, फिर भी मैं अपने से प्यार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ। तो जो मैं बता रहा था पहले कि अगर समझो कोई आपके सामने, तो पहले मैं इसको कंप्लीट कर देता हूँ, फिर मैं आऊँगा प्रॉक्सी टेपिंग में। अब हम आगे चल रहे हैं, अभी आप कहीं पर बैठे हैं, आपके सबके सामने ऐसा थोड़ी करोगे, आपको क्या क्या ये क्या क्या कर रहा है करके। मैं तो बताऊं, मैं लिफ्ट में भी जाता हूं, अगर अकेला हूं ना लिफ्ट में, हमारा दसवें माले पे घर है, मैं लिफ्ट में भी करते जाता हूँ, लिफ्ट में करते जाता हूँ मैं, बहुत अच्छा लगता है। जैसी टैपिंग करोगे तो हल्के हो जाओगे। देखो अभी मैं आपसे और भी टैपिंग कराऊँ ना, आप, आप अभी अभी अपने को लाइटर फील करोगे। तो अब हम आगे जा रहे हैं, इसके साथ में चार पॉइंट और ऐड हम कर रहे हैं, इसको कहते हैं स्टील the tapping. ये टैपिंग तब की जाती है जब आप किसी के साथ बैठे हुए हैं, आपको कोई बात चल रही है, जैसे फैक्ट्री में ऑफिसर आया हुआ है, उल्टी सीधी बातें कर रहा है, परेशान कर रहा है बेकार, मुझे गुस्सा आ रहा है, मुझे पता है कि अगर मैं इसको कुछ बोल दिया तो ये और नाराज़ हो जाएगा और पेनल्टी लगा देगा मेरी तरफ, तो मैं उसके साथ बात कर रहा हूँ, टेबल के नीचे बैठा हूँ, ये मैं उसको टैपिंग कर रहा हूँ। ये मैं टैपिंग करूँगा तो मेरा इमोशनल आउटबर्स्ट कभी आएगा ही नहीं, आएगा ही नहीं। कैसे करते हैं ये देखिए, ये हाथ सभी ऐसा रखो, कोई भी हाथ ऐसा रखो, और ये जो ये जो नखून का जो ऊपरी भाग है, ये उंगली छोड़ के, रिंग फिंगर छोड़ के, यहाँ का जो मिला हुआ है ना, ये हाथ को ऐसा पकड़ो, कोई भी हाथ को, अंदर वाला भाग मेरे बॉडी के अंदर की तरफ, ये मेरा नखून बॉडी की बाहर की तरफ है और ये एरिया मेरा नखून जो है, नेल जो है मेरे बॉडी के अंदर की तरफ है। तो जहाँ से यहाँ से मिलता है ना चमड़ी से, इसका जो बॉटम पॉइंट है, ये देखिए यहाँ दिखाया गया है ना, ये देखिए यहाँ दिखाया गया है बिल्कुल यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर नखून का अंदर वाला भाग, ये, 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 ये उंगली छोड़ देनी है रिंग फिंगर, क्योंकि इसकी जगह पर हम और कुछ कर रहे हैं, और ये छोटी उंगली। तो आपको क्या करना है, अपना इशू करना है। यहाँ पर आप चाहें तो ऐसे अंगूठे से टैपिंग कर सकते हैं या फिर एक उंगली से भी टैपिंग कर सकते हैं, और इशू को कहते जाना है, टैपिंग करते जाना है। ऐसे में सभी को कोई भी हाथ में टैपिंग कर सकते हैं। मेरे शरीर के अंदर वाले भाग की तरफ जो नखून का जो एंड है वहाँ पर हम टैपिंग कर सकते हैं। मेरे दोनों ही घुटनों का बहुत ज़्यादा दर्द, हर समय दर्द रहता है, कितने साल गुजर गए लेकिन मेरा दर्द ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा है। ये उंगली छोड़ दो, इस दर्द ने मेरा जीना दुश्वार करके रखा है। ये चारों पॉइंट भी हो गई स्टील टैपिंग। सभी को आया समझ में? ये कभी कर सकते हैं। अभी समझो आप बैठे हैं और आपको दर्द हो रहा है, आपके साथ बात कर रहे हैं, तो है ना, आप इसको ऐसे बैठे टैपिंग कर सकते हैं। जैसे ही टैपिंग करो, वो इमोशन जो आया है पेन का, चाहे वो फिजिकल पेन है या इमोशनल पेन है, वो आपका ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। समझो आप पलथी मार के बैठे हैं, क्रॉसिंग पोजीशन बैठे हैं और आपको दर्द हो रहा है घुटने का, आसन से बाहर नहीं आना चाहते हैं, आप जैसे ही टैपिंग करोगे ना, हल्की सी टैपिंग ऐसे करके, तो आपका वो दर्द सब्सिडाइज हो जाएगा। जब जब मैं टैपिंग करता हूँ तो मैं अपने शरीर की अस्त व्यस्त ऊर्जा को रेगुलेट करता हूँ, बैलेंस करता हूँ, और उसका रिजल्ट मुझे क्या मिलेगा, मेरे दर्द निकल जाएंगे बाहर, राइट।